कि अभी कराय लगाया अश्वाइव दुला नहीं जाया हूँ अब लिखास अज़ खुल गया हो और जो छाला भार्दियाने निया नहीं पीएगे यहां की चाय नहीं पीएगे भार्दी पीएगे यह अपनी लाइएगे कफा ले ले लेगे प्लास्टिक का जो होगा हम नहीं प्रूसा नहीं है सच में वरूसा नहीं है हम भार से मगा लें चाहिए आप भी पीजिए आप अपनी पीजिए अब कहा ने चलुए जिन कारकरताओं ने जनता के पास जाकर के और समाजादी पार्टी के पक्ष में लोगों को जोडने का काम क्या उनकारकरता नेताओं से आज मुलाकात थी क्योंकि करहल विधान सभा ने अच्छे बोटों से समाजादी पार्टी को जिताया जस्वन नगर के बाद अगर किसी विधान सभा ने सबसे अच्छे बोट दे करके जिताया तो वो है करहल विधान सभा और केवल अभी लोकसवा में नहीं इससे पहले भी जब चुनाओ था उस समय भी आम चुनाओ में बड़े-बड़े नेता बाती जंता पार्टी के आये थे और बड़ी-बड़ी बातें करके गए थे उसके बाद भी जंता ने समाजादी पार्टी की मदद की बाते जंता पार्टी बात करने में तो है बहुत आगे इनकी बड़ी-बड़ी बाते हैं लेकिंजब सचाई जमीन पर देखते हैं तो सून्मे दिखाई देता है जो जो घोषटना भारते जंता पार्टी ने की आज भारते जंता पार्टी को आकलन करना चीँए कि दिल्ली और लखनो की सरकार ने क्या उन वादों को पूरा किया है आज महगाई चरम सीमा पर है बरुजगारी चरम सीमा पर है और हालात ऐसे पैदा करने कि नियाई नहीं मिल सकता इस सरकार में अब नियाई की उमीद मत करिए अधिकारी और कई ऐसे लोग हैं जो कुर्सियों पे बैठे हैं वो भारती जनता पार्टी के कारकरता या पतादिकारी बन करके फैसला ले रहे हैं अगर अधिकारी भारती जनता पार्टी के नेता बन करके काम करेंगे तो न्याय कौन देगा इस सरकार में जनता को न्याय नहीं मिलने वाला हाल में ही आपने कानपुर की कस्टूडियल डेथ देखी किस तरीके से पुलिस ने और वहाँ के लोगों का दवाब रहा होगा भाते जनता पार्टी के किस तरीके से थाने में मार पीट हुई और बाद में उसकी जान चली गी इसी तरह घटना कन्नोज में हुई है कन्नोज में जो घटना हुई है उसका अगर दोसी कोई है तो वहां का विधायक जो महला विधायक हैं वो और जिलादिकारी यह भारते जंता पार्टी मैंने सी लेक्या कि इस सरकार में जहां महंगाई चरम सीमा पर है विरोजगारी चरम सीमा पर है वहीं न्याय की उमीद अब सरकार से नहीं कर सकते हैं